हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ेंगे class 11 के Economics से चैप्टर वन के प्रश्नों का उत्तर, जिसका शीर्षक है स्वतंत्रता के पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था। पाठ का पहला प्रश्न है, भारत में औपनिवेशिक शासन की आर्थिक नीतियों का केंद्र बिंदु क्या था, उन नीतियों के क्या प्रभाव हुए? इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा, औपनिवेशिक शासकों द्वारा यानी अंग्रेजों के द्वारा रची गई आर्थिक नीतियों का उद्देश्य भारत का आर्थिक विकास नहीं था, बल्कि वे अपने देश के हितों और आर्थिक हितों का संरक्षण और डेवलपमेंट करना चाहते थे। इन नीतियों ने भारत की अर्थव्यवस्था के स्वरूप को मूल रूप से बदल डाला। इसमें पहला है, एक तो वे भारत को इंग्लैंड में विकसित हो रहे आधुनिक उद्योगों के लिए कच्चे माल का निर्यातक बनाना चाहते थे, और दूसरा वे उद्योगों के उत्पादन के लिए भारत को एक विशाल बाजार बनाना चाहते थे, जिसके परिणाम स्वरूप भारत एक खस्ता हालत अर्थव्यवस्था बन के रह गया। एम मुखर्जी के अनुसार अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ छप्पन के बीच प्रति व्यक्ति आय की वार्षिक वृद्धि दर जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत प्रति वर्ष जितनी कम थी। अतः अंग्रेजी शासन के दौरान भारत की अर्थव्यवस्था एक खस्ता हालत अर्थव्यवस्था बन के रह गई थी। अंग्रेजी शासन समाप्त होने पर वे भारत को एक खोखली और स्थिर अर्थव्यवस्था के रूप में छोड़कर चले गए। उस समय भारत की स्थिति क्या थी? निरक्षरता, जन्म दर तथा मृत्यु दर बहुत अधिक था। कुल जनसंख्या का केवल 17% लोग साक्षर थे, यानी पढ़े लिखे लोग थे। इसी दौरान इसी तरह जन्म दर तथा मृत्यु दर क्रमशः पैंतालीस दशमलव दो प्रति हजार उन्नीस सौ इकतीस से इकतालीस के दौरान और 40 प्रति हजार उन्नीस सौ ग्यारह से 21 के दौरान थी। वर्तमान जीवन की गतिविधियों को बनाए रखने के लिए कई आवश्यक वस्तुओं का आयात करना पड़ता था, यानी दूसरों दे, दूसरे देशों से मंगाना पड़ता था। और तीसरा है, आजादी के समय भारत एक कृषि प्रधान देश था। कार्यरत जनसंख्या का 70 से 75 प्रतिशत का हिस्सा कृषि के काम में लगा हुआ था, परंतु फिर भी देश में खदानों में आत्मनिर्भरता नहीं था। आधारिक संरचना बहुत हद तक अविकसित थी, डेवलप नहीं थी। पाठ का दूसरा प्रश्न है, औपनिवेशिक शासक काल में भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाले प्रमुख अर्थशास्त्रियों के नाम बताइए। तो इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से है, औपनिवेशिक शासन काल में प्रमुख अर्थशास्त्री दादा भाई नौरोजी थे, B K R B Rao, William Digby और फिडले सिरा फिडले सिराज, आर सी देसाई।
और तीसरा प्रश्न है, औपनिवेशिक शासक काल में कृषि की गतिहीनता के मुख्य कारण क्या थे? इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से है, औपनिवेशिक शासक काल में कृषि की गतिहीनता के मुख्य कारण इस प्रकार थे, जिसमें पहला जो मुख्य कारण था वो है पटेदारी प्रणाली। भारत में अंग्रेजों ने एक भू राजस्व प्रणाली शुरू की थी, जिसमें जमींदारी प्रथा कहा जाता था। इसके अंतर्गत किसानों, जमींदारों तथा सरकार के बीच में एक त्रिकोणीय संबंध स्थापित किया गया। जमींदारों जमीन के अस्थायी मालिक थे, जिन्हें सरकार को एक तय राशि कर के रूप में देनी पड़ती थी। बदले में वो किसानों पर किसी भी तरह का कर लगा सकते थे। इस प्रथा ने कृषकों की हालत भूमिहीन मजदूरों जैसी कर दी। ऐसी परिस्थितियों में भी वो कार्यरत रहे, क्योंकि कोई अन्य रोजगार रोजगार के अवसर उपलब्ध नहीं थे। दूसरा है कृषि की व्यवसायीकरण का प्रत्यापन। किसानों को खाद्य फसलों को छोड़कर वाणिज्य फसलों पर जाने के लिए मजबूर किया गया। इसका कारण यह था कि उन्हें ब्रिटेन में विकसित हो रहे कपड़ा उद्योगों के लिए नील की आवश्यकता होती थी। कृषि के व्यवसायीकरण ने भारतीय कृषि को बाजार के अनिश्चितताओं से परिचित कराया। उन्हें अब अपनी आवश्यकताओं की वस्तुएं खरीदने के लिए नकदी की जरूरत थी, परंतु अपनी ऋणग्रस्तता यानी कर्ज के कारण उनके पास नकदी का सदा अभाव रहता था। इसने उन्हें कृषि से जुड़े रहने के लिए मजबूर कर दिया तथा जमींदारों और साहूकारों की दया पर निर्भर रहने के लिए मजबूर कर दिया। और तीसरा है आधारिक संरचना की कमी। ब्रिटिश शासकों ने सिंचाई की सुविधाएं बढ़ाने तथा तकनीकी विकास करने पर कोई ध्यान नहीं दिया। और चौथा है भारत का विभाजन। भारत के विभाजन ने भी भारतीय कृषि को प्रतिकूल रूप से प्रभावित किया। कलकत्ता के जूट मिलों तथा मुंबई और अहमदाबाद के कपड़ा मिलों में कच्चे माल की कमी हो गई। पंजाब और सिंध जैसे अमीर खाद्यान्न क्षेत्र भी पाकिस्तान में चले जाने से खाद्यान्न संकट यानी खाने पीने की संकट भारत में उत्पन्न हो गया। पाठ का चौथा प्रश्न है, स्वतंत्रता के समय देश में कार्य कर रहे कुछ आधुनिक उद्योगों का नाम बताइए। इसका उत्तर इस तरह से होगा, स्वतंत्रता के समय देश में कार्य कर रहे आधुनिक उद्योगों में से टाटा आयरन और स्टील उद्योग टिस्को, जो 1907 में शुरू की गई थी। देश में कार्य कर रहे अन्य आधुनिक उद्योगों में चीनी उद्योग, इस्पात उद्योग, सीमेंट उद्योग, रसायन उद्योग और कागज उद्योग शामिल थे। पांचवा प्रश्न है, स्वतंत्रता पूर्व अंग्रेजों के द्वारा भारत के व्यवस्थित बी औद्योगिकरण का दोहरा ध्येय क्या था? तो इसका उत्तर इस तरह से होगा, भारत के व्यवस्थित बी औद्योगिकरण का दोहरा ध्येय इस प्रकार था, जिसमें पहला था कि भारत को इंग्लैंड में विकसित हो रहे आधुनिक उद्योगों के लिए कच्चे माल का निर्यातक बनाना, और दूसरा था उन उद्योगों के उत्पादन के लिए भारत को एक विशाल बाजार बनाना। पाठ का छठा प्रश्न है, अंग्रेज़ी शासन के दौरान भारत के परंपरागत हस्त उद्योगों का विनाश हुआ। क्या आप इस विचार से सहमत हैं? तो अपने उत्तर के पक्ष में कारण बताइए। इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा। हाँ, हम इस दृष्टिकोण से पूरी तरह से सहमत हैं। ब्रिटिश नीतियाँ सदा ही सर्वहितों और सर्वहितों से निर्देशित रही। ब्रिटेन ने कभी भी यह नहीं कष्ट उठाया कि वे इस पर इस तरफ़ से ध्यान दे कि उनकी नीतियों का भारत के लोगों पर बेरोजगार के रूप में माननीय कष्टों या कृषि क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ेगा। उन्होंने भारतीय हस्तकला उद्योगों पर भारी दर से कर लगाए ताकि भारतीय वस्त्र ब्रिटेन में बने ऊनी और रेशमी वस्त्रों से अधिक महँगे हो जाए। उन्होंने कच्चे माल के निर्यात को तथा ब्रिटेन से उत्पादित माल के आयात को कर मुक्त रखा, परंतु भारतीय हस्तकला उद्योगों के माल के निर्यात पर भारी कर लगाए। इसके अलावा भारतीय हस्तशिल्प उद्योगों को मशीनों से बने सामान के साथ कंपटीशन का सामना करवाया। जो मशीनें थी, वो भारतीय हस्तशिल्प उद्योगों की बर्बादी में मुख्य भूमिका निभाई। पाठ का सातवां प्रश्न है, भारत में आधारिक संरचना का विकास की नीतियों से अंग्रेज़ अपने क्या उद्देश्य पूरा करना चाहते थे? इसका उत्तर इस तरह से होगा, औपनिवेशिक शासक काल में भारत में रेलों, पतनों तथा जल परिवहन व डाक तार आदि का विकास हुआ, परंतु इसका ध्येय जन सामान्य को अधिक सुविधाएँ प्रदान करना नहीं था, बल्कि इसके पीछे औपनिवेशिक हित साधने का उद्देश्य था, जिसमें पहला है इसमें पहला है अंग्रेज़ी शासन से पहले बनी सड़कें आधुनिक यातायात के साधनों के लिए उपयुक्त नहीं थी, अतः सड़कों का निर्माण इसलिए कराया गया ताकि देश के भीतर उनकी सेनाओं का आगमन, आवागमन की सुविधा बढ़े, हो सके तथा देश की भीतरी भागों से कच्चा माल निकटतम रेलवे स्टेशन पर या पतनों पे, बंदरगाहों पे पहुँचाया जा सके। और दूसरा, डाक तार तथा संचार के साधनों का विकास कुशल प्रशासन के लिए किया गया था। और तीसरा, एक अन्य उद्देश्य यह भी था कि अंग्रेज़ी धन का भारत में लाभ अर्जित करने के लिए निवेश किया जाए। ब्रिटिश औपनिवेशिक प्रशासन द्वारा अपनाई गई औद्योगिक नीतियों की कमियों की आलोचना, आलोचनात्मक विवेचना करें। इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से है कि भारत औपनिवेशिक शासक काल में, यानी अंग्रेज़ों के शासन काल में एक शक्तिशाली औद्योगिक ढांचे का विकास नहीं कर सका। इन निम्न तथ्यों के आधार पर यह सिद्ध किया जा सकता है, जिसमें पहला तथ्य है कि समान गुणवत्ता के किसी भी विकल्प के बिना हस्तकला उद्योग में गिरावट। ब्रिटेन का एकमात्र उद्देश्य सस्ती से सस्ती कीमतों पर भारत से कच्चा माल प्राप्त करना, भारत में ब्रिटेन से आया उत्पादित माल बेचना था। भारतीय हस्तशिल्प वस्तुओं की ब्रिटेन की मशीनों के द्वारा की गई वस्तुओं की तुलना में विदेशों में बेहतर प्रतिष्ठा थी।
इसलिए उन्हें नीतिगत रीतियों से आयात शुल्क को मुक्त कर हस्तशिल्प की निर्यात पर उच्च दर, उच्च कर लगा दिया गया। भारतीय हस्तशिल्प उद्योगों को बर्बाद कर दिया गया। उन्होंने इन नीतियों से बेरोजगारी, मानवीय पीड़ा, आर्थिक वृद्धि की दर पर होने वाले प्रभाव के प्रति कोई विचार नहीं किया। दूसरा है आधुनिक उद्योगों का अभाव। भारत में आधुनिक उद्योग उन्नीसवीं सदी के दूसरे छमाही के दौरान विकसित होना शुरू हुए, परंतु इसकी विकास दर बहुत धीमी और अवरुद्धपूर्ण थी। इसमें रुकावट होती थी। औपनिवेशिक काल के अंत तक उद्योगों तथा प्रौद्योगिकी का स्तर निम्न रहा। उन्नीसवीं सदी के दौरान औद्योगिक विकास कपास और जूट कपड़ा मिलों तक सीमित था। लोहे और इस्पात उद्योग 1907 में आया, जब चीनी सीमेंट और कागज़ उद्योग 1930 के दशक में विकसित होना शुरू हुए। और तीसरा है पूंजीगत उद्योगों के अभाव। भारत में मुश्किल से कोई पूंजीगत उद्योग थे जो आधुनिकीकरण के को बढ़ावा दे सके। सत्तर प्रतिशत संयंत्र तथा मशीनरी का आयात किया जाता था। भारत अपनी तकनीकी तथा पूंजीगत वस्तुओं की आवश्यकता के लिए आयात पर निर्भर रहता था। और चौथा है व्यवसायीकरण संरचना। निम्न विकास दर का सूचक। भारतीय अर्थव्यवस्था के अल्प विकसित होने का सबूत इस बात से मिल जाता है कि कार्यशील जनसंख्या का बहत्तर प्रतिशत हिस्सा कृषि के काम में लगा हुआ था और ग्यारह दशमलव नौ प्रतिशत लोग औद्योगिक क्षेत्रों में काम कर रहे थे। राष्ट्रीय आय में औद्योगिक क्षेत्र का हिस्सा पच्चीस दशमलव तीन प्रतिशत था, जबकि जबकि कृषि का जो योगदान था वो संतावन दशमलव छह प्रतिशत का था। पाठ का नौवां प्रश्न है, औपनिवेशिक शासक काल में भारतीय संपत्ति के निष्कासन से आप क्या समझते हैं? इसका उत्तर इस तरह से है, विदेशी शासन के अंतर्गत भारतीय आयात निर्यात की सबसे बड़ी विशेषता निर्माण अधिशेष का बड़ा आकार रहा है, किंतु अधिशेष का देश से सोने और चांदी के प्रवाह पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। वास्तव में इसका उपयोग निम्नलिखित उद्देश्यों के लिए किया गया। इसमें पहला था कि अंग्रेज़ों की भारत पर शासन करने के लिए गढ़ी गई व्यवस्था का खर्च उठाना और दूसरा अंग्रेज़ी सरकार के युद्धों पर व्यय तथा अदृश्य मदों पर मदों के आयात पर व्यय करना। पाठ का दसवां प्रश्न है, जनाकीय संक्रमण के प्रथम से द्वितीय सोपान की ओर संक्रमण का विभाजन वर्ष कौन सा माना जाता है? तो इसका उत्तर होगा 1921। पाठ का ग्यारहवां प्रश्न है, औपनिवेशिक काल में भारत की जनाकिकीय स्थिति को एक संख्यात्मक चित्रण प्रस्तुत करें। तो इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा। इसमें पहला, उच्च जन्म दर और मृत्यु दर।
भारत की जनांकिकीय संक्रमण के दूसरे चरण में था, अतः उच्च जन्म दर तथा गिरती हुई मृत्यु दर के कारण इसे जनसंख्या विस्फोट का सामना करना पड़ रहा था। और दूसरा था निम्न स्तरीय गुणात्मक पहलू, जनसंख्या के गुणात्मक पहलू भी कुछ उत्साहजनक नहीं रहे थे। उच्च शिशु मृत्यु दर, स्वतंत्रता के समय शिशु मृत्यु दर 218 प्रति हजार जितना उच्च था। और दूसरा व्यापक निर्धनता, औसतन साक्षरता का 16.5 प्रतिशत से भी कम था, यानी केवल 7 प्रतिशत ही महिलाएँ पढ़ी लिखी थी, साक्षर थी। तीसरा निम्न स्तरीय जीवन प्रत्याशा, जीवन प्रत्याशा मात्र 32 वर्ष की थी, जो नितांत अपर्याप्त और अस्वास्थ्य सुविधाओं का संकेत दे रही है। और चौथा था व्यापक गरीबी तथा निम्न जीवन स्तर, लोगों को अपनी आय का 80 से 90 प्रतिशत हिस्सा आधारभूत आवश्यकताओं पर खर्च करना पड़ता था। कुल जनसंख्या का बावन प्रतिशत हिस्सा गरीबी रेखा के नीचे था। देश के कुछ हिस्सों में अकाल के समान स्थितियाँ उत्पन्न हो गई थी, उनका सामना करना पड़ रहा था। स्वतंत्रता पूर्व भारत की जनसंख्या की व्यावसायिक संरचना की प्रमुख विशेषताएँ क्या है? इसका उत्तर इस तरह से है, अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों के बीच कार्यबल के वितरण को उस देश की व्यावसायिक संरचना कहा जाता है। स्वतंत्रता पूर्व यानी स्वतंत्रता के पहले भारत की जनसंख्या का व्यवसायीकरण व्यावसायिक संरचना की प्रमुख विशेषताओं को निम्न तथ्यों के द्वारा समझा जा सकता है। इसमें पहला है कृषि क्षेत्र की प्रधानता। कृषि क्षेत्र अर्थव्यवस्था की व्यावसायीकरण संरचना में सर्वाधिक महत्वपूर्ण था। भारत की कार्यशील जनसंख्या का 70 से 75 प्रतिशत लोग कृषि के काम में लगे थे। 10 प्रतिशत जो हिस्सा था वो औद्योगिक क्षेत्रों में था और 15 से 20 प्रतिशत लोग सेवा क्षेत्रों में जुड़े हुए, सेवा क्षेत्रों से जुड़े हुए थे। दूसरा, बढ़ रही क्षेत्रीय असमानता, व्यावसायिक संरचना में क्षेत्रीय विविधताएँ बढ़ रही थी। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक जो उस समय मद्रास प्रेसिडेंसी का हिस्सा थे, जैसे राज्यों में कार्यबल की कृषि पर निर्भरता कम हो रही थी, जबकि उड़ीसा, पंजाब और राजस्थान में कृषि पर निर्भर कार्यबल में वृद्धि हो रही थी। पाठ का तेरहवां प्रश्न है, स्वतंत्रता के समय भारत के समक्ष उपस्थित प्रमुख आर्थिक चुनौतियों को रेखांकित करें। इसका उत्तर इस तरह से है, शोषक औपनिवेशिक ब्रिटिश शासन ने भारतीय अर्थव्यवस्था के हर क्षेत्र को बुरी तरह से बर्बाद कर दिया। अंततः परिणाम स्वरूप भारत को स्वतंत्रता के समय विशाल आर्थिक चुनौतियों का सामना करना पड़ा। भारतीय अर्थव्यवस्था को जिन चुनौतियों का सामना करना पड़ा उसमें मुख्य रूप से इस प्रकार है, जिसमें पहला है कृषि उत्पादकता का निम्न स्तर। औपनिवेशिक शासक काल में अंग्रेजों ने भारतीय कृषि को अपने हितों के अनुसार इस्तेमाल किया। परिणाम स्वरूप कृषि क्षेत्र की कृषि क्षेत्र को गतिहीनता का शिकार होना पड़ा।
होना पड़ा। निम्न उत्पादकता स्तर, निवेश का अभाव, भूमिहीन किसानों की खस्ता हालात जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ा। इसलिए भारत के लिए तात्कालीन समस्या यह थी कि वह कृषि क्षेत्र तथा उसकी उत्पादकता का विकास किस प्रकार करे। स्वतंत्रता के समय कुछ तात्कालीन जरूरत इस प्रकार थी जिसमें जमींदारी प्रथा का उन्मूलन, भूमि सुधार नीतियों को बनाना, भूमि के स्वामित्व और असमानताओं को कम करना तथा किसानों के उत्थान उत्थान के लिए तथा किसानों के उत्थान के लिए काम करना। बाल्यकालीन औद्योगिक क्षेत्र कृषि के भांति यानी कृषि की तरह भारत एक सुदृढ़ औद्योगिक आधार का विकास नहीं कर पाया था। औद्योगिक क्षेत्र का विकास करने के लिए भारत को विशाल पूंजी निवेश, आधारिक संरचना और मानव कुशलताएँ, तकनीकी ज्ञान और आधुनिक तकनीकी की आवश्यकता थी। इसके अलावा ब्रिटिश उद्योगों से काफी कंपटीशन था, जिसके कारण भारतीय घरेलू उद्योग नहीं कर पाए, करने में विफल रहे। इस प्रकार से लघु और बड़े उद्योगों को एक साथ अपने औद्योगिक क्षेत्र में विकसित करना भारत के लिए मुख्य चिंता का विषय था। इसके अलावा भारत में सकल घरेलू उत्पाद में औद्योगिक क्षेत्र की हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए बढ़ाने की जरूरत थी, जो भारत के लिए एक महत्वपूर्ण आर्थिक चुनौतियों में से एक था। और तीसरा था कि आधारिक संरचना में कमी थी। हालाँकि देश की आधारिक संरचना में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन किया गया, परंतु यह कृषि और औद्योगिक क्षेत्र के प्रदर्शन में सुधार करने के लिए पर्याप्त नहीं था। इसके अलावा, इसके अतिरिक्त उस समय की बुनियादी ढांचे को आधुनिकीकरण की जरूरत थी। और चौथा है गरीबी और असमानता। भारत गरीबी और असमानता के दुष्चक्र में फंसा हुआ था। ब्रिटिश शासन ने भारतीय धन का एक महत्वपूर्ण भाग ब्रिटेन की ओर निष्कासित कर दिया। परिणाम स्वरूप भारत की आबादी का एक बहुसंख्यक हिस्सा गरीबी से पीड़ित था, जिसके कारण देश में आर्थिक असमानताओं को और अधिक बढ़ावा मिला। पाठ का चौदहवां प्रश्न है, भारत में प्रथम सरकारी जनगणना किस वर्ष हुई थी? तो इसका उत्तर है अठारह सौ इक्यासी में। और पंद्रहवां प्रश्न है, स्वतंत्रता के समय भारत के विदेशी व्यापार के परिणाम और दिशा की जानकारी दें। इसका उत्तर इस तरह से है, औपनिवेशिक शासक काल में यानी अंग्रेजों के समय अंग्रेजों ने एक भेदभावपूर्ण कर नीति का पालन किया, जिसके अंतर्गत उन्होंने भारत के लिए अंग्रेजी उत्पादों का आयात तथा अंग्रेजों को कच्चे माल का निर्यात कर मुक्त कर दिया गया, जबकि भारत के हस्तशिल्प उद्योगों पर भारी शुल्क लगाया, निर्यात निर्यात शुल्क लगाया। इसके, इससे भारतीय निर्यात महँगे हो गए और अंतर्राष्ट्रीय मांग तेजी से गिर गई। औपनिवेशिक शासन काल में भारत कच्चे उत्पाद जैसे रेशम, कपास, ऊन, चीनी, नील और पटसन आदि का निर्यात, निर्यातक होकर रह गया। साथ ही यह इंग्लैंड के कारखानों में बनी हल्की मशीनें तथा सूती, रेशमी, ऊनी वस्त्र जैसे अंतिम उपभोक्ता वस्तुओं का आयातक भी हो गया। व्यवहारिक रूप से भारत के आयात निर्यात पर अंग्रेज़ों का एक अधिकार हो गया। अतः भारत आधे से अधिक आयात निर्यात ब्रिटेन के लिए आरक्षित हो गए तथा शेष आयात निर्यात चीन, फ्रांस, श्रीलंका और निर्देशित कर दिया गया। इसके अतिरिक्त स्वेज नहर के खुलने के बाद भारतीय विदेशी व्यापार पर ब्रिटेन का आधिपत्य और जम गया। स्वेज नहर स्वेज नहर से ब्रिटेन और भारत के बीच में माल लाने और ले जाने की लागत में भारी कमी आई। भारत का विदेशी व्यापार अधिशेष उपार्जित करता रहा, परंतु इस अधिशेष को भारतीय अर्थव्यवस्था में निवेश नहीं किया गया। पाठ का सोलहवां प्रश्न है, क्या अंग्रेज़ों ने भारत में कुछ सकारात्मक योगदान भी किया है? विवेचना कीजिए। इसका उत्तर इस तरह से होगा, यह कहना अनुचित होगा कि अंग्रेज़ों ने भारत में कुछ सकारात्मक योगदान दिया, बल्कि कुछ सकारात्मक प्रभाव उनकी स्वार्थ स्वार्थपूर्ण नीतियों की वजह से उपलब्ध हो गए। अतः अंग्रेज़ों द्वारा भारत में कुछ सकारात्मक योगदान इस प्रकार से है, जिसमें पहला है रेलवे की शुरुआत। अंग्रेज़ी सरकार द्वारा भारत में रेलवे का शुरुआत किया गया। भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए एक बड़ी उपलब्धि है। इसने सभी प्रकार के भौगोलिक एवं सांस्कृतिक बाधाओं को दूर किया तथा कृषि के व्यवसायीकरण को भी संभव किया। दूसरा है कृषि के व्यवसायीकरण का आरंभ। अंग्रेज़ी सरकार द्वारा कृषि के व्यवसायीकरण भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए एक बड़ी उपलब्धि मानी जाती है। भारत में अंग्रेज़ी शासन आने से पूर्व भारतीय कृषि स्वपोषित प्रकृति का था, परंतु कृषि के व्यवसायीकरण से के उपरांत कृषि का उत्पादन बाजारों की जरूरतों के अनुसार हुआ। यही कारण है कि आज भारत खाद्यान्नों में आत्मनिर्भर होने के लक्ष्य को प्राप्त कर पाया। और तीसरा है आधारिक संरचना का विकास। अंग्रेज़ों के द्वारा आधारिक ढांचे ने देश में अकाल के फैलने को रोकने में विशेष योगदान दिया। टेलीग्राम तथा डाक सेवाओं ने भारतीय जनता को सुविधाएँ दी। शिक्षा का प्रोत्साहन तथा कुछ सामाजिक सुधार। अंग्रेज़ी भाषा में भारत के पाश्चात्य अंग्रेज़ी भाषा में भारत के पाश्चात्य शिक्षा को प्रोत्साहित किया। अंग्रेज़ी भाषा भारत के बाहर की दुनिया को जानने के लिए खिड़की बनी। इससे भारत को विश्व स्तर के हिस्सों से जोड़ा। अंग्रेज़ों ने भारत में सती प्रथा का पर प्रतिबंध लगाया और विधवा पुनः विवाह अधिनियम की घोषणा की। भारत का एकीकरण। अंग्रेज़ी शासन से पूर्व भारत छोटे छोटे राज्यों सीमाओं में बटा हुआ था। आज़ादी के युद्ध के नाम पर अंग्रेज़ भारत तथा भारतीयों को एकीकृत करने का कारण बन गए। एक कुशल तथा शक्तिशाली प्रशासन का उदाहरण। अंग्रेज़ों ने अपने पीछे एक कुशल और शक्तिशाली प्रशासन का उदाहरण रख छोड़ा, जिसका भारतीय नेता अनुसरण कर सकते थे।